हेलो मेरे तल्द कलास के होनहार और इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सभी देखिए आप लोगों के लिए मैं स्पेशल सीरीज स्टार्ट किया हूँ टेस्ट पेपर का टेस्ट पेपर या इसको आप सैंपल पेपर भी बोल सकते हैं क्योंकि ये टेस्ट पेपर पूरी तरीके से आप लोगों के CBC Board जो होने वाल है भी Board Exam उस exam के pattern के according त्यार किया है तो आप लोगों क्या करना है तीन घंडे का time लेना है तीन घंडे का time set करना है और इसके अलाबा आपको examination seat लेना है जो exam में जैसा seat आपको मिलता है आपको marketer में वो seat मिल जाना है तो हाँ से आप seat खरीद ले और आप इस test paper को solve करे ठीक है solve करे आप तीन घंडे का पूरा time लगाएंगे आप को पता लगेगा कि भाई आपको मतलब आप कम से कम पाच paper solve कर लेगे तो आपको इतना अनभब हो जाएगा कि आप 8 नमर के question में कितना time देंगी आप 3 marks के question में कितना time देंगी है ना MCQ में आपको कितना time देना है सारा कुछ time management आप सीख जाएंगे प्लस में इनमें से ही बहुत सारे question आपके exam में repeat भी होंगे तो ये भी benefit रहेगा ठीक है तो चलिए अब हम अपने पहले test paper को देखते है पहले sample paper को देखते है अब हम अपने test paper को देखते है देखिए सबसे पहले आपको पता दू तीन घंडे आपको इसमे time मिलेगा है ना और 80 नमर का आपका exam रहने वाले board paper में भी आपका same pattern रहेगा एक बार मैं दिशान दिर दिश पढ़ देता हूँ देखिए पेपर जो है ना कुल मिला के आपका 5 खंडों में भी वाज़े दे का खा गा खड़ा में है ना और 34 प्रसन होंगे एक से लेके 21 तक एक नमर वाले MCQ होंगे और 22 से लेके 27 तक लगो उत्रिये प्रसन है जो की 3 नमर वाले है 60 से 80 सब्दों में आपको इसका उत्र करना होगा है ना आपका जो 28 से लेके 30 तक होगा ना ये होंगी 8 नमर वाले जो की 300 से 300 सब्दों में इसका उत्र आपको देना होगा और उसके बाद अगला खंड आपका जो होगा ओ है 31 से लेके तिस तक जो शुरूत आधारीत रहेगा और इसमें एक शुरूत में तीन प्रसन होंगे चार रंग वाले होंगे यह चार रंग का एक प्रसन है तीक है और आखिर में आपका जो अगला last खंड होगा हो 34 वा question होगा जो कि मान चित्र पर आधारीत होगा तो ये आपका विपर का pattern रहेगा और बागी प्रसनों में कुछ प्रसनों में आपको विकल्ब भी दिये जाएंगे जैसे 8 नंबर में 2 question दिये जाएंगे उसमें से आपको एक करना होगा अब देखें खंड का में आपका MCQ रहेगा पूरी तरीके से अब हम पहले MCQ को solve करी लेते हैं MCQ को हम अच्छे से कर लेते हैं ठीक है देखें पहला question है कि सिंधु घाटी में एक नवीन सब्वेता की खोज की घोशना होई तो आप इसका answer क्या पताएंगे? 1924 याना 1924 में John Marshall ने पूरी दुनिया के सामने सिंधु घाटी में नई सब्वेता की खोज की घोशना की थी यह बात आप लोगों मालूम है अगला question है जो कि बहुत सारे बच्चों को नहीं मालूम होगा function है कि aanज़का मांडा किस नदी के पास इस्तित्था तो देखी हड़का अगर आप मैप को देखminded down मैप अगर आप अपनों आप लोगोंने पहले चप्टर की मैप को देखा उगा तो आपको साब्दी इसापुर में तो यहां पर हमारा option B क्या है सही उत्तर है उसके बाद हम question number 4 देखेंगे question number 4 दे रखाए असोक किस अभिलेक में और युनानी लिपिगा परियोग किया था तो देखें असोक ना जो आपका अफगानिस्तान से अफगानिस्तान से जो भी अब लेक हमारे को मिला है ना सोक के उसमें आरा मेर्क और युनानी लिपिगा इसनमाल किया गया था यहाँ पर लिपिक के बात हो रही है तो बच्चो ऐसा है कि अगर आप mcq में पूरे नंबर लेना चाहते हो mcq मैं आपको पहले भी पता चुका हूँ कि अगर आप लोगों ने ncrt book को बहुत अच्छे से पढ़ रखा है तो पूरे नंबर आपके मिल जाएंगे किस में से किस नंबर आपके mcq में आने वाले है ठीक है अगर ncrt नहीं भी पट रखा है तो भी आप लोगों ने अगर youtube वीडियो बेगारा देखी के तो भी आप कर सकते हो लेकिन थोरे बहुत नंबर आपके कट सकते है लेकिन ncrt book को बहुत अच्छे से रेट कर रखा है तो काम हो परूरी है है ना तो यहाँ पर पूचाए कि अल बिरूनी के किरितिक किताब ओल हिंड के संबंद में असत्य कथन कों से है तो option यह दे रखे है इसकी भासा सरल और इसपस्टी भाई यह तो सही है इसमें भारतिय धर्म दर्सन तिवहार खोगोल विज्ञान कीमिया मुर्द option C क्या है गलत है और आपका यह answer होगा option C यहाँ पर ठीक है असत्य पूचा गया था चलिए अगला question है question number 6 फ्रांसवा वर्नियर के संबंद में जो कथन असत्य है वो है अब एखो फ्रांसवा वर्नियर के संबंद में जो कथन गलत है हाना वो आपको बताना है तो मैं चाहत question का answer आपको बताए भी था तो आप लोग मेरे को comment में इस question का answer बताईए ठीक है चलिए आगे बढ़ते है question number है अमीर खुसरो किस से मिलने जाते थे अमीर खुसरो थे कि अमीर खुसरो के बारे में मैं आपको बता दूँ अमीर खुसरो जो थे हो महान कभी हुए ठीक है और इसके अलाबा यह जो थे वो सेख निजामुदीन ओलिया के अनुआई थे एक तरीके से ठीक है तो यहाँ पे अगर हम answer की बात करें तो भाई मेरे हिसाब से तो यहाँ पर option D आपका सही है सेख निजामुदीन ओलिया के इस हिस्से भी थे और यहाँ पर मिलने जाते थे तो भाई इन ही की बात होगी सेख निजामुदीन ओलिया की ही बात होगी बागी अगर आप लोगों को कुछ और option ल अनशूर दुआब हासिउल किया, बिलकुल किया था भी किरिसना नदी और तुक भदरा नदी के बीच का चेट्र था उसको हासिल किया था उसने अपनी मा के नाम पर हैंगे सब् landing कोशन है मुगल कालीन मुगल कालीन धिल्ली अनुसार कि दुट किस्म की फसलें पैदा होती थि दिल्ली पति की बात कि parlar तुं यहां पर आपका होगा 43 किस्म की फसलें वहां पे जाती थी आगरा में 39 दिली में 43 और बंगाल में चावल की सिर्फ पचास किसमें उगाई जाती थी सिर्फ चावल की ठीक है तो यहां पे हमारा यह सही उतर हो जाएगा उसके बाद कोशन नम्मर 10 देखते हैं कोशन या खाने पीने के लिए कुछ पैसे उनको दे दिये तो जज़्वानी पढ़्था होता था ठीक है अब देखो कथन और कारण वाले में बहुत सारे बच्चे फंस थे हैं कि भीया कथन और कारण वाला कोशन होता नहीं है गलत हो जाता है बगरा बगरा बहुत कमेंट मैं अपने को पढ़ते हम कथनते रखर है कि गाउं में कभी कभी किसानों और दस्तकारों के वीच फरक करना मुश्किल हो जाता था ठीक है तुछ बाइएट बील्गू सही है, गाउं में कभी prisoner के बीच में फरक करते थे तो इस कारण फर्क करना मुस्किल हो जाता था अब कारण क्या दे राखा है कारण है कि गाऊ में कई ऐसे समों थे जो खेती और दस्तकार ये दोनों किसम के काम करते ठेगक ये सही का आपका region में दे रखाए, कारण में दे रखाए, ठीक है कारण थोरा उपर लिखा गया है, उसके लिए माफ़ी जाता हूँ, तो कारण में दे रखाए, अब आप देखे, दोनों में relation देखे आप, दोनों में relation है, बन रहे, उपर बता रखाए कि भाई, कभी-कभी दस्तकारों और किसानों के वीचे में फर्ग करना मुश्किल हो जाता था, और कई बार नीचे बता रखाए, गाओं के कई समों क्या करते थे, खेती और दस्तकारी दोनों किसम का काम करते थे, इस कारण किसानों और दस्तकारों में फर्ग करना मुश्किल हो जाता था तो दोनों यहाँ पे सही है और जो कथन है ना कथन जो हो मतलब जो कारण हो कथन का सही स्पस्टी करन भी देता है तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो option A क्या दे रखाए कथन और कारण दोनों सही है कारण कथन का सही स्पस्टी करन करता है तो इस तरीके से आप इसका अंसर कर सकते थे अब question number 12 है कि किस प्रांत को बंगाल आर्मी की पौध साला कहा जाता है मतलब बंगाल आर्मी की पौध साला का मतलब है कि जहाँ से जादा तर लोग बंगाल आर्मी में भरती लेते थे तो अबद है, महराष्ट है, हैदरावाद है, फिर दिल्ली है तो इसमें आपका सही उत्तर होगा अबद अबद से ही जादतर सिपाही बंगाल आर्मी में भरती लेते थे इसलिए इसको बंगाल आर्मी की पौदसाला कहा जाता है उसके बाद कोशन नमर 13 दे रखा है कि अंग्रेजों ने विद्रो को दवा कर दिल्ली पर पुनह नियंतरन कब इस्तापिद किया मतलों दिल्ली पर दुबारा कब जा कब गिया आपको पता ही कि 11 मई को दो भाई दिल्ली मुक्त अगया था फिर उस पर कब जा कब किया दुबारा अंग्रेजों ने तो यह आपका जो सही उत्तर होगा मैं आपको बता देता हूं option C सितंबर 1857 में किया था कब किया था सितंबर 1857 में ठीके उसके बाद question no.14 दे रखा है कि बंबई की हंसा महता समीती का संबंध है तो हंसा महता समीती का संबंध किस से था देखिए महिलाओ के लिए काम करती महिलाओ के सिक्षा के लिए काम किया महिलाओ के न्याई करिकार के लिए काम किया था तो यहाँ पर अगर आप देखे न तो option आपका क्या है ए सही है महिलाओ लिए न्याय की मांग से इस समिति का संप्ध था ठीक है बाकी ऊपर नीचे के जो तीनों दे रखे हो गलत दे रखे हैं ऊपर वाला आपका महिलाओ के लिए न्याय की मांग से है ये आपका सही उत्तर है ठीक है अब आजाए question number 15 में question number 15 है निमलिकित अनुछेद में से किसमिक governor किसी पारिष पर केंद सरकार द्वारा raja sarkar के सारे अधिकार अपने हाथ में लेने का अधिकार दिया गिया है मतलब कौन सा ऐसा अनुचेद है जिसके तहट केंद सरकार, राजे सरकार के सारे सक्तियों को अपने हाथ में ले सकता है तो इसमें है आपका अनुचेद नमबर, आपका है अनुचेद 356 आपसन C यहाँ पर क्या है, सही है, 356 के अंतरगत ऐसा होता है अब एक और कथन और कारण वाला कोशन आ गिया, देखिए पहले कथन दे रखा है कि गांधी जी के पास चमतकारी सकतिया थी तो ऐसा तो आपने पढ़ा है भाई, कि ऐसा मतलब अफवाय थी कि गांधी जी के पास चमतकारी सकतिया थी option मतलब जो कारण दे रखा है वह है कि गांधी बाबा गांधी महराज अत्वा समाने महात्मा जैसे अलग-अलग नामों से गांधी जी को सम्मोजित किया जाता था तो यहाँ पे भी मैं आप देखू तो गांधी जी के पास चमतकारी सक्तिया थी यह बात वैसे तो गलत है लेकिन आपके बुक्यों अकॉर्डिंग देखे तो उनकी चमतकारी सक्तियों के अफ़वाय फैली थी तो उसकी हिसाब से हम इसको सही मान के चलते है और इसके पीछे ऐसा मानने के पीछे क्या कारण था कि भाई लोग गांधी जी को गांधी बाबा महराज महत्मा जैसे नामों से पुकार करते थे तो भाई मेरे हिसाब से तो यहाँ पे भी क्या होगा आपका कथन और कारण दोनों सही है और कारण कथन का सही स्पस्टी करण भी देता है ठी देखे चली बाकी अगर आपको कुछ और आंसर लगता है तो comment में आप जरूर बता सकते हैं मेरे को अगला question है खिलाफ़त आंदुलन चलाया गया मतलब खिलाफ़त आंदुलन किसके दोरा चलाया गया था उसके बाद अगला Question है Question No.18 है दक्षिन अफ्रीका नेही महात्मा गांधि को महान बनाया इस कथन के वक्ता है मतलब किसने ये बात कही कि दक्षिन अफ्रीका नेही महात्मा गांधि को महान बनाया था तो इसका हमारा जो सही उत्तर होगा ओफ़े Option B चंदरन देवनेशन इद्यासकार चंदरन देवनेशन नहीं ये बात कही थी ठीक है उसके बाद 19 वा कोशन है वर्नियर के विवरन वर्नियर का विवरन उप महादीब के जिस जटिल समाजिक सच्चाई की और इसारा करता है वो क्या है ठीक है किस जटिल समाजिक सच्चाई के बारे में बताया था, हो था, सिल्पकारों के बारे में, कि भाई, सिल्पकारों गोना, उनके उत्पादन को बहतर करने के लिए, कोई राज्ये से सहायता नहीं मिलता है, ठीक है, तो इसके इसाब से अगर आप देखेंगे, तो भाई, मतलब इसमें ऑप्सन जो दे रखा है, उसके इसाब से अप्सन ए आपका क्या है, सही उत्तर है कि भाई, सिल्पकारों को अपने उत्पादन को बहतर करने के लिए, राज्ये के द्वारा कोई सहायता नहीं मिलता था, उसके बाद कोश्चन नमर है आपका 20, कोश्चन नमर 20 है, अल विरूनी की किर्थि किताब ओल हिन्द के समंद में असत्य कथन बताईए, वैसे ये कोश्चन रिपीट हो गया, उसके लिए माफी जाता हूं, ये कोश्चन उपर भी आ गया था, तो असत्य कथन कौन सा है भाई, असत्य कथन सी है आपका, यह भार्जी भासा में लिखे गई थी लेकिन इसकी भासा कौन स असतर बताईए, कि लहोर अदिविशन के विशे में असत्य है, अप्शन ये है, यह दिसंबर 1929 में आयोजित किया गया, अप्शन भी है, इसमें पुर्ण सोराज की गोशना की गई, अप्शन सी है, इसकी अध्यक्सता बल्ला भाई पटेलने की, अप्शन दी है, 26 फरवर 1930 को पर्थम सोतंता दिवस मनाए गया, तो आप बताए मेरे को, इसमें से गलत असत्य कोन सा है, आप जरूर बताए, ठीक है, कमेंट में, अब हम खंड खा में चलते हैं, जिसमें 3 मार्क्स के कुश्चन दे रखे हैं, ठीक है, तो मैं आपको हलका कुश्चन को समझाता कि किस कोश्चन में आपको क्या आंसर डालना है, क्या आंसर लिखना है, पहला कोश्चन है कि अंग्रेज जंगलों को साफ करके इस्थाई क्रिसी का विस्तार क्यों करना चाहते थे, कोई 3 कारण दीजी, अंग्रेजों को इस्थाई क्रिसी करवाने के पीछे का सबसे में का तैक्स मिल सकता हैं दूसरा करना चाहते हैं तो इस कारण से भी इस तैक क्रिसी को बढ़ावा देते हैं उसके बाद है राज्यस्व मुगल सामराजे की आर्थिक बुनियाद थी वैपार के संदर में इस कत्वन को सपस्ट कीजिए देखिए कोश्चन समझने लाइक है कि राजस्व जो है न मोगल सामराजी की आर्थिक बुनियाद थी क्योंकि पूरा सामराज्य राजस्व के बदौरते ही चलता था राजस्व का मतलब क्या है टैक्स कर उ हाँ खुれ तो राजस्व कव मोगल सामराज्य की आर्थिक बुनियाद इसलिये माने जाती थी क्योंकि पूरा मोगल सामराज्य इसी पर डिगा हुआ था इस चलता था और राजस्व क ei कत्रित करनेके लिए एक प्रसासिनिक धांचा तेयार किया था मोबल सास emotion जिसमें दिवान के वारे में आप लोगों ने पड़ा होगा दिवान विशेस अधिकारी होते थे दिवान को ही ये अधिकार दिया गया था कि वो पुरे सामराज्य के राजस्व को मतलब जुटाए राजस्प एकतिर्द करने की जिम्मा इसी की थी अब राजस्प एकतिर्द करने में कई चरण थी जैसे कि पहले करका निरधारन होता था उसके बाद बास्तिवी कवसूली की जाती थी और किसानों के वारे में सभी जानकारी जुटाई गई जमीन की नपाई करवाई गई है ना और उसके बाद tax का निरधारन किया गया और इसके अलबा किसानों के पास option होता था कि वो नकद के रूप में भी मतलब नकद ठीक है नकद के रूप में भी tax pay कर सकते थे या फिर फसल के रूप में भी दोनों option उनके पास मौझूद था तो ये point आप बता सकते हैं इसमें 24 पा question दे रखा है कि भूमी के नीजी स्वामित्व तथा राज के स्वामित्व पर बर्नियर के बेचारों का उलेख कीजिए मतलब कि नीजी स्वामित्व आपको पते हैं बर्नियर क्या बोलता है कि भाई नीजी भू स्वामित्व का भारत में अभाव था अब नीजी भू स्वामित्व में क्या होता है कि पूरे जमीन का मालिक जो है वो कोई नीजी बैक्ती होता है जिसका जमीन में मालिक होगा मतलब मालिकाना अधिकार होगा और राजकिय स्वामित में क्या होता है कि राजा जो राजा है वो क्या होगा भूमी का मालिक होगा यानि कि राजकिय भू स्वामित में पूरे जमीन का मालिक जो था वो मुगल बासा होता था मुगल बासा क्या करता था अपने अमीर लोगों में जमीन को बाट देता था अपने सगे संबंदियों में जमीन को बाट देता था जिस कारण किसान उत्पादों को बहतर करने के लिए कोई मतलब एक तरीक से इंटरस्ट नहीं दिखा दे थी जिस कारण से सभी का विनास होता जा रहा था हूँ है ना ये पाणिसा आप यहाँ पे लिख सकते है उसके बाद कोशन नमर 25 बहुत ही आसान कोशन है जैन धर्म की सिक्षाई बदाईए जैन धर्म की सिक्षाई क्या है भाई संबुन विख प्राणवान है यानि की दुनिया में जो कुछ भी आपको नजर आ रहा है सब में जीवन मौजूद है चाहे वो पेर पौदे है चटान है पंखा है टेबल कुर्शी सब में जीवन है बता दे जैसे कि हत्या ना करना चोरी ना करना जोटना बोलना ब्रह्म चर्य का अपालन करना ठीक है तो यह सारे पंट है आप बताए उसके बाद है कुछन नमर 26 पर्योजना पर काम करने वाले विद्वानों ने महा भारत कि सभी पंटो लिपी में पाय जाने वाले स्लोकों की तुलना करने का क्या तरीका ढूर निकाला संचिप में बताईए तो इसमें आपको वैसे कोश्चन थोड़ा घुमाये गया लेकिन कोश्चन में आपको बताना है महा भारत का स्वमलोचन आत्मक संसकरन वाला जो पाइंट है वो बता दो ठीके तो महा भारत का स्वमलोचन आत्मक संसकरन की परियोजना 1919 में सुरू की गई थी बिये सुक्थांकर के दुआरा बहुत सारे विद्वानों ने मिलके इस परिजोना को पूरा करने का जिमा उठाया था उन्होंने क्या किया महा भारत की अनेक भासा में लेके पांडू लिपियों को एकत्रित किया और उन्होंने क्या किया उन सभी पांडू लिपी में से उन सलोकों का चैन किया जो सभी पांडूलिबी में पाए गए थे उस सलोक ऐसे ढूड़ेगे जो कि सभी पांडूलिबी में पाए गए थे और उसके बाद उसका परकासन कितने हजार प्रिष्टों पे कड़िया था 13000 प्रिष्टों पे पर युजना को पूरा होने में 47 वर्ष का उपयोग किया कि नहीं तीन सुरोतों का उलेख कीजिए मतलब इस कोशन में आपको मौरे सामराजे के बारे में जो जो भी जानकारी प्राप्त करने के सुरोत है उसके बारे में आपको बताना है जैसे कि मैकस्थनिज की इंडिका था है ना कोटिले का अधिसास्त्र है जैन बौधर्म की गरंथ है असोक की अभिलेख है तो वो चारू पैंट के बारे में आप इसमें लिख सकते थे उसके बाद 27 में एक और कोशन दे रखा है कि ती हासकारों ने हरपा संस्क्रीती के निर्वाह के तरीके को किस परकार नई दिशा परदान की तो यहाँ पे आप निर्वाह के तरीके की बात करें हरपा वासी निर्वाह किस तरीके से करते थे ठीक है पेर बहुतों से भोजन पराप्त करते थे मचली इनका मुख्य हार था अनाज के दाने में गेहू, जो, सफित, चना, तिल, बाच्रा इन सब चीजों को सामिल करते थे इसके अलाबा आपका जो जानवर है जानवरों में भेर, बक्री, सूर, घरियाल इन सब चीजों से भोजन पराप्त करते थे अब देखो, एक होते पुरा वनस्पतिग्य, जो की वनस्पतियों का ध्यन करते हैं और एक होते जीव पुरा तादविद तो जीव पुरा तादविदों ने जानवरों के बारे में बताया, जानवरों के बारे में जानकारी दी कि हरपावासी किन जानवरों को खाते थे और जो पुरा बनस पतिग्या थे उन्होंने बताया कि किन अनाज के दानों का इस्तमाल वो भोजन में करते थे तो ये भी आप इसमें लिख सकते थे अब देखिए अगला जो खंड है आपका है आठ मार्क्स वाले कोशन इसमें रहेंगे अभिलेक का अर्थ कैसे निकाला गया तो इसमें आप आठ नमर के कोशन को करने का सबसे अच्छा तरीका ये होता है कि आठ नमर के कोशन में आप सबसे पहले एक परस्ताबना लिखे परस्ताबना में question को समझाए आप परस्ताबना या introduction जिसको हम बोलते हैं भूमिका है ना उसमें आप question को समझाए उसके बाद main answer और last में एक निसकर्स जरूर लिखे भाई निसकर्स लिखना बहुत जरूरी है आप नमर के question में अगर आप आठ में से आठ नमर चाहते हो तो तो यहां पर पूछाए गया अभिलेक का अर्थ कैसे निकाला गया सबसे पहले अभिलेक का अर्थ समझा देजीए आप तो अभिलेक क्या होता है जो पॉलिस पत्थर या चटान पर उतकेन किया जाते है अब आरंभिक अभिलेक जो थे वो ब्राही और खरोष्टी लिपी में लिखे गया थे है ना और इसलिए अभिलेकों का अर्थ निकालने का मतलब यह था कि ब्राही और खरोष्टी लिपी का अर्थ निकाला जाए ब्राही लिपी को पढ़ने में हमें जेम्स प्रिसेप ने सायता पहुचाएं मतलब जेम्स प्रिसेप ने उसका अर्थ निकाला था 1838 में वैसे 1830 का दसक भी आप बता देंगे तो चलेगा लेकिन एक्जेक्ट डेट जो है 1838 है आपका जो ब्राही लिपी का अर्थ निकाला गया था उन्होंने क्या किया जो इरोप के विद्वान थे हो भारतिय पंडितों के सायता से देव नागरी और बंगाले लिपी को पढ़ा पहले और उसके बाद सब्दों के तुलना करके उन्हें ब्राही लिपी कार्थ निकाला फिर खरोष्टी लिपी को आप बता दें खरोष्टी लिपी को पढ़ने में जो हिंदी युनानी राजाओं ने जो सिक्के बनवाए थ उन सिक्कों से मदद मिली थी ठीक है क्योंकि उन सिक्कों पर अपना नाव युनानी और खरोष्टी लिपी दोनों में लिखवाते थी ठीक है तो उससे इसकार्थ निकाला गया था ये पॉइंट आप यहां पर लेख सकते हैं अथवा में एक और कोशन है कि सहित्तिक भगवत गीता है अगर उन से हमें इतिहास के बारे में जानकारे जोटाना है तो कौन सी बातों को हम ध्यान में रखेंगे है ना तो इसमें आप सबसे पहले भासा की बात कर सकते हैं कि गरंद किस भासा में लिखी गई पाली प्रकिर्ट संस्कृत किस भासा में है उसके बा आप गरंद के लेखक की बात कर सकते हो भाई कि गरंद का लेखक कोन है किसके माध्यम से गरंद की रचना की गई है है ना रचना इस्थान क्या है गरंद का रचना इस्थान क्या है उसके बारे में भी आप पता करोगी किस इस्थान पे गरंद की रचना हुई रचना काल है न स्रम प्रधान किरिसी समाज में महिलाओ के योगदान का वर्णन करते हुए यह भी बताएए कि उनकी कैसे इस्तिती थी उचित उधारन भी दीजिए भाई बहुत आसान कोशन है मुगल काल में महिलाओ की इस्तिती कैसी थी आज ही जो मैंने इंपोर्णन कुशन आंसर की वीडियो बनाया उसमें भी एक एड है महिलाए जो थी यो पूरुसों के साथ कंधे से कंधा मिला के खेतों में काम करती थी जो पूरुसते वो हल चलाते थे महिलाए बुआई निराई काटाई का काम करती थी महिलाए के साथ भेद्वा होता था ना बंगाल के जो महिलाए थी उनको पान के बगानों में जो मासिक धर्म का समय होता था ना तो उसमें उनको पान के बगानों में जाने के अनुमती नहीं होती थी इसके अलाबा जो आपका पश्चीम भारत है पश्चीम भारत में उनको कुमहार का जो चाक होता है और किसान क के कारण बहुता घुद के समय तो इस पर साधी के समय कीमत आदा करने परती थि डहेश नहीं देना होता था ऑदो कि दूल हन के मावाप को दूल के मावबाप को पैसे देना होता था साधी करने के लिए बहुत सारे पॉइंट है आप इसमें लिख सकते हैं आसान है काफी उसके बाद है मुगल ग्रामी समाज को जानने के विभिन सुरोतों की व्यक्या कीजिए इस काल में किसानों द्वारा किरिसी के लिए परियोग किये के तकनीकों को सपस्ट कीजिए तकनीक भी बताना है किvine कीछ सान खेती करने के लिए कौनसे तकनीक का इस्तमाल करते थी और मुगल काल के वारे में जानकारी प्राप्त करने के सुर्वत भी बताने है दो चीज गैक तो मोगल ग्रामी समाज के वारे में जानने का सुरोध क्या है हमारे पास और मोगल काल में खेदी करने के लिए कौन से तरीके अपनाया जाते थी तो तीन सुरोध है, सबसे पहले आप जानकारी पराप्त करने के सुरोध की बात करो, तीन सुरोध है एक तो आईने एकवरी है एक मोगल राधानी से दूर लिखे दस्तावे जो की महराश्ट, गुजरात और राजस्थान में लिखे गए इसके अलाबा इस चिनिया कम्पनी के दस्तावेश से भी हमें मोगल काल के वारे में जानकारी मिलती है इसके अलाबा अगर हम बात करें कि भाई किसान खेती करने के लिए कौन से तरीके अपनाएते थे तो बैलो का इस्तमाल करते थे लोहे के हलो का इस्तमाल करते थे बीज को छिरकने के लिए बर्मो का इस्तमाल होता था है ना सांचेदार पठरे होते थे जो कि जमीन को सम्तल करने के लिए उजी में लाये जाते थे तो यह सारे पॉइंट आप इसमें लिखे ठीक है उसके बाद है तीसवा कोशन है गांधी जी ने राष्टवादी संदेश का परचार शासको की भासा के जगवे मात्र भासा में करने को पुर्तसाहित किया उन्होंने अपने दर्शन के साथ आसयोग आंधोलन को किस परकार एकजोट किया परक किजिए तीकिये महात्मागांदी हमेशा से हिंदी भासा को महत्व देती जाते हैं कि जो भी हम आदेश जारी करें जो भी हम मतलब बाते जंदा तक पहुंचाएं ना कि जो अंग्रीजी भासा उसमें और आसयोग आंधोलन के संदर में आपको बतारा है तो आसयोग आंधोलन की पुरी घटना आप इसमें लिखेंगे पुरी घटना को आप घुल आपको लॉकर्म बता देगीbak की जो किसान थे उन्हों ने कर देना बंद कर दिया पर चाट्रों पुरे ऑच्ट्रों ने अनग्रीजी द्वारा चलाएक पुरी घटना पन रिखेंगे उसके बार आप आसयोग अधोलन के साथ महात्मा गान्दी ने मिला दिया ताकि हिंदू मुस्लिम एक हो जाए इस सब चीजे बता दे और आखिर में बता दे इस आंदोलन को उन्होंने वापिस क्यों लिया था तो चौरी-चौरा हत्त्या कांड हुआ था गोरकपुर में उसके बाद उन्होंने इस आंदोलन को वापिस ले लिया था पुरी स्टोरी आप आश्यों गांदोलन की बता दे लेकिन स्टार्टिंग में आप थोड़ा सा हिंदी भासा का महत्म जो है वह आप जरूर बता दे ठीक है उसके बाद अथवा में एक और कोशन है कि फरवरी 1916 में बनारस हिंदू बिस्पित द्याले के उद्घाटन समारों के अपसर पर गांधी जी द्वारा व्यक्त विचारों की व्यक्या कीजिए क्या वे अपने नियमों को बेभार में ला पाए उधारंदी जी तो महत्मा गांधी ने बनारस हिंदू बिस्पित द्याले के उद्घाटन समारों में लेकिन एक कमी है यहां पर हजारों के संक्या में मतलब यहां पर सजेद हजे भद्रजन अमीर वैपारी बुद्धी जीवी सब उपस्तित हैं लेकिन हजारों लाखों के संक्या में जो हमारे देश के किसान हैं हमारे देश के मजदूर है वो अनुपस्तित हैं इस वेज़े से मैं बहुत दुखी हूँ हमें आजादी चाहिए ना आजादी हमें मिलेगी किसानों के मदद से मजदूरों के मदद से ना कि वकील के मदद से या फिर किसी बुद्धी जीवी या बैबारिक बर्ग के मदद से आजादी मिलेगी तो किसान और मजदूरों के मदद से उन्होंने किसानों और मजदूरों को बहुत महद दिया उन्होंने बोला कि हमारे लिए सौराज का मतलब तब तक कुछ नहीं है जब तक कि हम किसानों के उनके उपज का पूरा हिस्सा उनको दिला दे तो ये बाते कहाते हैं और इस विचार को अमल में भी लाया 1916 में ही आपको पता है चमपारण से कुछ किसान आए उनके पास महात्मा गांडी के पास नेलगी खेदी जवरदस्ती अंग्रियों जो लोग करवा रहे थे तो उसके खिलाब चमपारण सत्यागर चलाया उसके बाद आपको पता है अहमदाबा सत्यागर है आपका खेड़ा सत्यागर है तो धीरे धीरे उन्होंने किसानों के लिए मजदुरों के लिए काम करना शुरू किया और अपने नियमों को बास्ता में वैभार में भी ओ लेकर आये थे तो इस तरीके से इसका अंसर आप लिख सकते हैं अब देखे शुरुत अधारित कोशन दो भाई आप खुद कर ले आप इसको पढ़े और आप सभी कोशन दो दे रखें उसका उत्तर आप दे दे ठीके मैप देख लेते हैं मैप देख लेते हैं वाई एक पर हम तो मैप में देखिए कोनकों से लोकेशन आपको पताने हैं आप लोथल बता सकते हो आप सांची बता सकते हो अजमेर या अमरित अजिमेर और आपका कानपूर में से एक लोथल और साची में से एक और एक अम्रित सराव सारे लोकेशन हम कर लेंगे दिक्कत बाली कोई बात नहीं है मैं आपको पता देता हूँ देखिए सबसे पहले लोथल तो लोथल आपको दिखाना है कहाँ पर लोथल आपको दिखाने है गुजरात में इस जगे पे थोड़ा मैं जूम कर देता हूँ इसको देखिए लोथल का लोकेशन आप कहाँ बताएंगे लोथल का लोकेशन इस जगे पे आप बता सकते है ठीक है गुजरात में यह लोथल है यहाँ पर इस जगह पर ठीके उसके बाद आपका आपका था एक और लोकेशन था साची ठीके तो साची आप मत्य परदेश के बीच में दिखा दे इस जगह पर आप साची दिखा दे यहाँ पर इस साची का लोकेशन हो गिया ठीके उसके बाद आपका था एक एक मिनट अजम नंबर आपको मिल जाएगा अच्छी तोरा सा एक ऊपर लोकिशन उपर पता दो आपको मिल जाएगा अम्री सर आपको पता है भाई अम्री सर का है पंजाब में है पंजाब का है हमारा यहारा पंजाब तो आप अम्री सर पंजाब में पता दो भाई ठीक है तो यह आपका हो जाएगा पंजाब में उसके बाद आपका इसी मांचित पर ए और भी अंकित किये गये है भारत के इसी आंजोलन से संबंदी दो जगे आपके अंकित किए गए उनको पैचान कर आपको लिखना है तो दो जगे भाई देखो एक तो आपका है एक आपका यहां पर होगा एहमदाबाद जहां तक मिरे को लग रहा है ठीक है एहमदाबाद का लोकेशन है और यह आपका है बंबई ए में बंबई है और बी में एहमदाबाद है थोड़ा सा एहमदाबाद और खेडा है ना खेडा डांडी वेकरा जो है आसपास में यह तो यह आपका map हो गया तो यह आपका आज का पहला टेस्ट पेपर था जो कि मैने आप लोगों को solve कर वा दिया है आप खुद solve कर वरूना आर आप मैने आपको बोला न आप answer seat slow आपका examination seat जो आता है लो उस पे लिखकर प्रैक्टिस करें अब को बिल्कुल पेपर वाली फिलिंग आये कि आपको लगे आप exam में बैठे हुए है जाहिए अब लोगों को उसका एंसर की प्रोवाइड करा दूगा तो मिलते फिर आप लोगों से अगले एड़ीो में तब तक की लिए जय हिंद जय भारत आप आप सभी अपना ख्याल झाल